नमस्कार आप देखरें आज की खास बात वीर सिंग के साथ दोस्तो भारत सरकार तोरा अगनीपत योजना शुरुवात की गई जिसके तहत युवाओं की भरती चार वर्स के लिए अर्थात उनकी उम्र 17-21 वर्स के बीच होगी तो वे आवेदन कर सकते हैं आए जानते हैं कि क्या होनी चाहिए इसके लिए योगेता और कितनी सैलरी मिलेगी और 4 साल बाद जब रेटार्मेंट का समय आएगा तो उन्हें कितना पैसा मिलेगा ये सारी जानकारियों के बाद आप फैसला कीजेगा कि ये सरकार की योजना कितना सही हो कितना कलत होने वाले युवाओं को छे महिने तक ट्रेनिंग दी जाएगी इसके बाद सारे तीन साल तक सेना में सर्विस देनी होगी भरती के लिए अन्न क्रैटेरिया को जल्द ही सरकार द्वारा जारी कर दिया जाएगा अब सवाल है कितनी होगी सैलरी और कहां की जाएगी तैनाती अगनिपात योजना के तहट सुरुवाती वेतन 30,000 रुपे दिया जाएगा सर्विस के चोथे साल में इसे बढ़ा कर 40,000 रुपे तक कर दिया जाएगा सेवा निधी योजना के तहट सरकार बेतन का 30% हिस्सा सेविंग के रूप में रख लेगा साथ ही इसमें सरकार भी 30% योगदान करेगी चार साल बाद सैनिक को 10 से 12 लाक रुपे दिये जाएगे ये पैसा टैक्स फ्री होगा योजना के तहट भरती होने वाले युवाओं को कश्मीर और देश के अलग-अलग हिस्सों में तैनात किया जाएगा सेलरी कुछ इस प्रकार होगी पहले साल आपकी सैलरी तीजार रुपे प्रती मा होगी जिसमें से 30% आपके सेविंग में सरकार काटके आपके नाम से जम्हा करेगी और सरकार भी 30% आपको अलग संधेगी यानि कि 30 thousand रुपे अगर प्रती मा सैलरी है तो आपको 21,000 रुपे आपके खाती में आएगे, 9,000 रुपे रुपे प्रतिमा हो जाएगी इसमें भी 30% कटेंगे और 30% सरकार आपके नाम से जमा करेगी ठीक उसी परकार तीसरे साल में आपकी सेलरी 36,500 रुपे हो जाएगी और चौथे साल में 40,000 रुपे हो जाएगी चार साल के बाद जो 30% आपके जमा हो रहे थे प्रती महीने वो 5, लाख 2,000 रुपे होंगे और सरकार भी आपको 5,2,000 रुपे कंट्रिब्यूट करेगी यानि कि 4 साल बाद ब्याज जोड दिया जाए तो 11,71,000 रुपे सेवा निधी पैकेज आपके नाम से आपको 4 साल के बाद दिया जाएगा यानि कि हर महीने सैलरी अलग और रिटार्मे करिक अधिकार है लेकिन प्पलिक प्रॉपर्टी बस हो ट्रेन हो ठ्रक हो ओर जितने भी प्पलिक प्रॉपर्टी हो उसे जलाना उसका नुकसान करना यह मुझे लगता है कि एक सही नहीं है क्योंकि सरकार किसी भी पर्टी कि और कोई नहीं हो रहा है यह public property यानि की public का नुकसान हो रहा है और जो लोग public property का साथ नुकसान कर रहे हैं बीना समझे मुझे लगता है कि शायद वह अगनीपत योजना के लिए बने भी नहीं है दोस्तों जिस उम्र में आज के बच्चे पांठेला फिर चौक पर बैठ करते हैं अप चार साल बाद रिटार्मेंट के बाद 10-12 लाख रुपए लेकर रिटार हो जाए इस पैसे से उच्छा है तो एक छोटा मोटा बिजनेस भी कर सकता है अपने जीवन यहां से भी सुधार सकता है उधारन के लिए हम एक उधारन लेते हैं कि जब हम कॉलेज में होते हैं तो NCC क कि लिए तीन साल तक हम मेहनत करते हैं और तीन-चार साल अगर आपको सिना में ऐसी रक्षा करने का आपसर मिल रहा है तो यह गलत कैसे हैँ यह ऐक बढ़ा सवाल awfully जिसका साथ-साथ आप ऐसा भी कमाते हैं इजध भी कमाते हैं और एक अपने परिवार की जिंदगी भी बना सकते हैं, लेकिन देश के नौजवान आजकल के नेताओं के पीछे प्रोटेस्ट कर रहे हैं, नेता ने कहा तो प्रोटेस्ट करना है, नेता कुछ नहीं करेंगे, वो आपके सामने आपको लेकर जाएंगे, जबरदस्ती जेल भरो आंदोलन करेंगे, जबरदस्ती अ भटक रहे हैं उन्हें समझने का वे सकता है कि जो कर रहे हैं वो सही कर रहे हैं गलत कर रहे हैं आज के खास बात मेरे यानिकी वीर सिंग के साथ सिर्फ इन विसीन न्यूज पे